हेलो बच्चो हमने अपने पिछले लेसन में सीखा था एंगल क्या होता है आज इस लेसन में हम अलग-अलग तरह के एंगल यानी कोन के बारे में और जानेगे सबसे पहले हम दोराते जो हमने लास्ट लेसन में सीखा था एंगल क्या होता है जब दो रेखाए एक point पर मिलती है यह एक रेखा है एक यह एक रेखा है यानि एक line यहाँ है एक line यहाँ है दोनों एक point पर मिल रही है तो वह एक angle बनाती है यानि यह होता है angle तो हम यह कह सकते है angle उन दोनों रेखाओं के बीच का turn है जिस point पर वह मिलती है दोनों सीधी रेखाय जो angle बनाती है उन्हें वो रेखाओ को कहा जाता है arms of angle यानि वो angle की भुजाय है और जिस point पर वह मिलती है उसे angle का vertex कहलाया जाता है या point जैसे तो angle के लिए क्या-क्या चीज़ों की जरूरत है दो रेखाय जो कोई point पर मिल रही है है ना दो रेखाय और जिस point पर वह मिल रही है यह होता है angle है ना और जो point पर मिलती है उसको vertex कहते है और angle की जो रेखाय होती हुन्हें arms कहते है चली अब हम विभिन प्रकार के angles को देखे के जो हमारी रोजबनरा की जिन्दगी में हम देख सकते है देखिए इस समय सोना एक छोटी से लड़की जस्ट आप्त लोगों कितरे ही पड़ाई कर रही है और घड़ी में क्या समय हो रहा है छोटा काटा तीन पर है बड़ा काटा बारा पर है तो घड़ी के दोनों हाथ एक पॉइंट पर मिलते देखिए किस पॉइंट पर मिल रहा है बताईए इस पॉइंट पर और दो हाथे तो इसलिए यह एक एंगल बनाते है तो इस समय क्या एंगल बना है इस एंगल को कहते है 90 डिग्री या राइट एंगल 90 डिग्री या राइट एंगल तो राइट एंगल क्या होता है जब दो सीधी रेखाए मिलकर राइट एंगल बनाती है तो हम कहते हैं कि वह दोनों रेखाए एक दूसरे के परपेंडिकुलर है एक सीधी और एक आड़ी स्टैंडिंग, स्लीपिंग मिला के एक परपेंडिकुलर लाइन हो गई इस एंगल को 90 डिग्री या 90 डिग्री या राइट एंगल कहते है यहाँ एंगल देखी यहाँ एंगल है 90 डिग्री का जैसे बिल्टिंग के जमीन के साथ 90 डिग्री बनता है यह जमीन एक लाइन है और बिल्डिंग क्या खड़ी लाइन एक लाइन है यह दोनों मिलाके एक 90 डिग्री बनाती है अंगल है ना तो ये जमीन के perpendicular है हम कह सकते हैं building जमीन के perpendicular है या building और जमीन 90 degree का angle बना रही है building की दोनों छोर भी 90 degree की बनाती है देखी ये और ये भी 90 degree है है नगल पर एक बहुत प्रसिद बिल्ड्टिक है leaning tower of pizza ये बहुत प्रसीद इमारत है इसका देखिए जमीन के प्रतिक कैसा एंगल बन रहा है यह ऐसा एंगल बन रहा है कुछ टेड़ा सा बन रहा है तो यह building 90 degree का एंगल नहीं बना रही है है ना और यह building प्रसीद ही इसले कि यह थोड़ी टेड़ी है इसले इसका नाम है leaning tower of pizza leaning मतब थोड़ी टेड़ी है जमीन के तरफ जोकी हुई है पर सामाने थे सारी building जमीन के परपेंडिकलर होती है यह जमीन के साथ 90 degree का एंगल बनाती है यह एक छोटा लड़का अमन है जो exercise कर रहा है यह इसका एक हाथ है यह इसका दूसरा हाथ है चलिए देखते है कैसा angle बना रहा है एक line खीचते है यहाँ से यहाँ तक इस point तक और यह उसके दूसरे हाथ तक तो यह कौन सा angle बन रहा है बच्चो यहाँ है 90 degree यहाँ हाथ दूसरे हाथ के परपेंडिकुलर है यानि 90 degree का एंगल बना रहा है फिर से घड़ी लेते थोड़ा सा समय आगे हो गया है तीन बज कर पांच मिनिट हो रहा है तो जब यहाँ पे थे बड़ी सुई तब तीन बज ले रहे तब 90 degree का एंगल था अब थोड़ा सा घड़ी घूम रही बड़ा कटा घूम रहा है तो दोनों सुईयों के बीच में दूरिया कम हो रही है पहले यहाँ पे था अब देखिए यहाँ आ गया है तो थोड़ी दूरी कम हो गई राइट यह लाइन और इस लाइन के बीच में दूरी कम हो गई तो इस एंगल को कहते है acute angle क्या कहते है acute angle मतलब जो 90 degree से कम हो 90 degree कब था यह लाइन यहाँ थी यहाँ थी तो perpendicular थी पट यह लाइन खूम के इधर आ गई तो 90 degree से थोड़ा कम हो गई तो इसे कहते है acute angle जैसे कैचियों के दोनों भुजाओं के बीच का एंगल या फिर मगरमच के दोनों जबड़ों के बीच में बनने वाला एंगल देखिए यह जबड़े में एक लाइन ऐसे जारी एक लाइन ऐसे जारी और यहाँ पर मीट कर रही है मिल रही है तो यहाँ 90 degree से कम है है ना 90 degree होता तो लाइन ऐसा होता पूरा मुँ अगर उपर की तरफ खोल सके मगरमच तो वो 90 degree होता बट सामानित्या इतना उपर मुँ नहीं खोल सकता तो इसलिए मगरमच के दोनों जो के बीच का जो एंगल है वह 90 degree से कम है वह भी acute angle है ना बच्चो अब देखते हैं यहाँ मैंने अपने हाथ की कोहनी ऐसे mode रखी है है ना एक लाइन ऐसे जारी एक लाइन ऐसे जारी और यहाँ पर कोहनी पर mode रखा है तो यहाँ पर क्या एंगल बन रहा है बताईए क्या यह 90 degree है नहीं उससे कम है तो यहाँ भी acute angle है है ना यहाँ भी acute angle है यहाँ अगल भी acute angle है अब मैं अपने हाथ थोड़ाँ सा खोल लेता हूँ अब देखते हैं क्या angle बन रहा है देखिए एक line यहाँ एक line यहाँ कोहनी पर मिल रही है तो यह कौन सा एंगल हो गया यहाँ तो right angle हो गया यानी मेरा एक मतलब मेरा जो यह हाथ का यह पार्ट है और यह है यह कोहनी पर मिलके perpendicular हो गया है यानी right angle हो गया है ना अब मैं हाथ को पूरा खोल लेता हूँ तो यह point यह है एक part यह है तो अब क्या हो गया यह पूरा straight line जैसा हो गया इस प्रकार तो यह कौन सा angle है यह है 180 degree यह straight angle ठीकिन अब बिलकुल सीधा इस point पे एक line इदर जारी एक line इदर जारी एक point पे इधर जारी इधर जारी तो इसे कहते है straight angle है ना तो यहाँ है straight angle यहाँ है right angle और अगर मैं एको right angle इस तरव बना दू तो straight angle क्या होता है right angle का double यह 90 degree था यह भी 90 degree था यह कुल मिलाके हो गया 180 degree यहनी straight angle ठीक है ना तो इन दो line के बीच में है straight angle इस और इस line के बीच में 90 degree है इस और इस लाइन के बीच में भी 90 डिग्री है पर इन दो लाइन के बीच में 90 प्लस 90 180 डिग्री है यह नि स्ट्रेट अंगल इस प्रकार है ना तो स्ट्रेट अंगल इस डबल ओफ राइट अंगल अब मैं अपने हाथ को कुछ इस तरीके से फिलात हो इदर और इदर अब क्या अंगल बन रहा देखे जरा 90 डिग्री यहाँ पे था तो इन 90 डिग्री से थोड़ा बड़ा होगा है ना पर पूरा सीधा नहीं किया तो 180 डिग्री से कम है है ना तो इन 90 से तो ज़्यादा है 90 यहाँ पे आता मेरा अगर हाथ होता 180 मतब सीधा होता इन दोनों के बीच में जो है मतब जो 90 डिग्री से ज़्यादा और यह देखे 90 डिग्री यह है उससे तो ज़्यादा है और 180 डिग्री मतब जो सीधा स्ट्रेट अंगल उससे कम है यह एंगल क्यलाता है obtuse angle क्या क्यलाता है? obtuse angle ठीक है ना? तो angle को आप रोज मन रहागी जिन्दगी में हर जगा देख सकते है किस प्रकार आपके pencil किताब पर लिखी जा रही है किस प्रकार एक खुरसी है किस प्रकार TV टेबल पर रखा हुआ है इत्यादी है ना? तो चीजों को observe करो ध्यान से देखो और देखिए उसमें क्या angle बन रहा है ठीक है ना बच्चों? फिर मिलेगे बाबाई